तो गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ इस तरह का फोटो एडिट करने वाले हैं तो वीडियो को पूरी इंडर लिखना और बिल्कुल भी स्किप मत करना तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं ओके सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकोन को भी प्रेस कर देना तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको यह वाला बैग्राउंड पिक्साट अप्लिकेशन में उपन कर लेना है आप लोग लिए साइड में देख सकते हैं कि मायनिक कहां से इसको यूज किया है सबसे इसको ओपन करने के बाद आपको ड्रॉडूल ऑप्शन में क्लिक कर देना है यहां पर इसको ओपन कर लेना यहां पर इसको ओपन करने के बाद आपको यह वाला जो आइकोन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना यहां पर इसको क्लिक करने के बाद जो इंप्टी लेयर दिख रहा है उस पर वाइट कलर स्लेट कर लेना यहां पर इसको स्लेट करने के बाद इसको स्क्रोल डाउन करके नीचे लाएंगे और नीचे लाने के बाद यह जो इरेजर वाला ओप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक क करके आपको रेक्टेंगल वाला सेट कर लेना थर्ड वाला यहां पर फीड वाले ओप्शन पर क्लिक कर देना और यहां से कर देना ओक करनेक बार यहां पर टाइप करके फर्स्ट सेकंड वाली लेयर पर टाइप कर देना और इसको कुछ इस तरह से स्टेश करेंगे आपको भी स्टेम इसी तरह करना है और इसको इस तरह से रोटेट कर देना इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते इसको हलका सा नीचे ले लेना दोनों बाराबर होना चीए यह होने के बाद आपस एक लाइन टॉक करेंगे तो और यह गल्पी से आगया और इसको इस तरह से करना है तो यह आपस में स्टेप हो गया यहां से बैक से ले जाएंगे एक सेम पतला पतला लाइन डॉक करना है और इसको यहां पर इस तरह से सेट कर देना बीच में हलका सा बस यह लोग का गैप दिखना चीए ज्यादा बड़ा नहीं हलका ही दिखना चाहिए हलका सा नीचे लाएंगे इसको और यहां से इसको डंड कर देना करो है सहे इसको यहां यहां सटांद करने के बाद आपको अधसे हैं क्लिक करना है यहां पर आपको मिल जाएगा अटफोटर वाया और फसन और यहां से आप لي model को आप सेख कर लेना यहां पर करने के बाद इसको बढ़ा कर देना कि यहां पर आपको दिखेगा इस पर क्लिक करके इसका जो हाडनेस ए उसको 60 परसेंट के आस पास ले लेना और साइस को 70 70% के आस पास ले लिना और और इसको इस तरह से एडेश कर दिना इसको इडेश करने के बाद यहां से इसको ड़े न कर दिना और यहां पर सच्छुरेशन में जाकि इसको माने सन्रेट कर दिना वापस एक और फोटो एड़ करेंगे एक पीएंजी एड़ करना है उसका जो लिंक है डिस्कुरिशन में दे दूंगा वहां पर आप डाउंलोड कर लेना इसको राइट साइड में टॉप पे लगाएंगे और एक और पीएंजी एड़ करेंगे इसको भी लेफ साइड में लगादेना इसको हरे लगाना और यहां से इसको डन कर देना वह आपर ऐड़ को पे जाएंगे और यहां से एपने मोडल को टी लिंग कर लेंडा और वोस्कर लेक करने के बाद इसको राइट साइड में लगा देना हालका सा नीचे ले लेना बस यहां पर जो सेड़ वाला ओप्सन दिख रहा है इस पर जाएंगे यहां पर जो लेफ साइड में दिख रहा है उसको 90% का आज पास ले लेना और राइट साइड वाले को 30% का आज पास ले लेना और यहां स से इसको डन कर देना पॉपर साइड फोट पर क्लिक करेंगे पर एक साइडो एड़ कर लेना इसको यहाँ पायर के नीचे लगा देना सूस के नीचे यहाँ पे क्लिक करके इसका डूपलिकेट ले लिते हैं और यहाँ पे लेप साइड वाले पायर सूस के नीचे लगा देना है इसको हलका सा छोटा कर देंगे और यहां पर इस तरह से इसको लगा देना और इसको यहां से डन करने के बाद वापास एड़ फोटो पर जाएंगे और यहां पर आपने जो प्रोफाइल लिया है इसको यहां पर एड़ कर लेना इसको थोड़ा हम क्रॉप कर लेते यहां पर इसको यहां पर क्रॉप करने के बाद कर देना और इसको लिप साइड में यूज कर लेना यहां पर ब्लेंदिंग मोड में जाके इसको मॉल्टिप्लाइ मोड में कर देना और यहां पर लेप साइड में इसको यहां पर यूज कर देना हमारी फोटो जह है रेडी हो चुकी है अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्रीज लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना